हाय फ्रेंड्स, आज हम नाश्ते की ऐसी वीडियो लेकर आए हैं जो बहुत ही इजी तरीके से बनने वाली है। इसे आप सुबह के नाश्ते में या शाम के नाश्ते में ले सकते हैं। अगर आप चाहें तो इसे बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हैं, क्योंकि हरे मटर बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आती है। इसीलिए हमने सोचा कि आज हम क्यों ना मटर की अलग तरीके से रेसिपी बनाएँ और आप लोगों के बीच में शेयर करें। सबसे पहले हमें आलू को ले लेना है, उसे अच्छी तरह से छील कर साफ़ कर लेना है। यहाँ पर हमने साफ़ कर लिया है। इसके बाद हम आलू को कट कर लेंगे। अगर आप चाहें तो आलू को ना कट करें। इसमें हम लगभग एक कप के बराबर पानी ऐड कर देंगे ताकि हमारा आलू उबल जाए। इसके बाद हम ढक्कन लगाकर इसे मीडियम फ्लेम पर रख देंगे। आप चाहें तो आलू को उबालते समय ही स्वाद के अनुसार उसमें नमक ऐड कर सकते हैं, नहीं तो आप बाद में ऐड कर दें। यहाँ पर देख सकते हैं हमारा आलू उबल चुका है, हम इसे चेक कर लेते हैं। आलू को उबल जाने के बाद इसे हम किसी बर्तन में निकाल लेंगे। इसे हमें अच्छी तरह से छान कर निकाल लेना है। इसके बाद कोई फ्राई पैन या कढ़ाई ले लेना है। उसमें एक चम्मच के बराबर ऑयल ऐड कर देना है। इसके बाद उसमें हमें जीरा ऐड कर देना है। जीरा ऐड कर लेने के बाद हरी मिर्च ऐड कर देंगे। आप अपने तीखे के अनुसार हरी मिर्च को ऐड कर लें। मिर्च सॉफ्ट हो जाने के बाद उसमें आप छिली हुई मटर ऐड कर दें। जब आप मटर को ऐड करते हैं तो याद रखें कि फ्लेम को लो ही रखें, नहीं तो हमारी मटर ठीक से नहीं फ्राई होगी। हमें मटर को सॉफ्ट होने तक भूनना है। आप इसे ज़्यादा ना भूनें। इसके बाद उसमें हमें तीन हरी मिर्च ऐड कर देनी है। आप चाहें तो ना ऐड करें, अगर आपको तीखा पसंद है तो आप ऐड कर सकते हैं। इसके बाद इसमें हमें एक छोटे चम्मच के बराबर गरम मसाला ऐड कर देना है। यहाँ पर हमने आधे चम्मच के बराबर हल्दी ऐड कर दी है। अब आप स्वाद के अनुसार इसमें नमक ऐड कर दें। यहाँ पर हमने नमक को ऐड कर दिया है। अगर आप उबलते हुए आलू में ऐड किए हैं तो यहाँ पर थोड़ा कम नमक ऐड करें, नहीं तो हमारा नमक ज़्यादा हो जाएगा। इसके बाद हमें सीक्रेट मसाले डालने हैं। यहाँ पर हमने चाट मसाला डाला है जो बहुत ही टेस्टी लगता है। मसाले को हम अच्छी तरह से मिला लेंगे। हमें मसाले को ज़्यादा भूनना नहीं है क्योंकि हमें आलू ऐड करने के बाद ही मसाले को भूनना है। इसके बाद हमें उबला हुआ आलू ऐड कर देना है। अगर आप चाहें तो इसे छोटे-छोटे और पीसेस में कर सकते हैं। यहाँ पर हमने आलू को बस चार टुकड़ों में कट किया है। अगर आप आलू को कट करके नहीं उबाले हैं तो उबलने के बाद भी उसे आप कट कर सकते हैं।
यहाँ पर हमें अच्छी तरह से मिला लेना है मसालों में। हम धीरे धीरे आलू को चलाते रहेंगे ताकि ये मसाले में अच्छी तरह से मिल जाए। मसाले में अच्छी तरह से मिल जाने के बाद इसमें हमें और भी सामग्री ऐड करनी है। आप देख सकते हैं हमारा मसाला हल्का हल्का आलू में चिपक चुका है। इसके बाद हमें लगभग एक छोटे चम्मच के बराबर चावल के आटे को मिला लेना है। इस तरह से ऐड कर देना है इसको। ऐड कर देने के बाद आप इसे धीरे धीरे फिर से चलाते रहें। आपको इसे तब तक भूनना है जब तक हमारा चावल का आटा इसमें चिपक ना जाए, क्योंकि चावल के आटे मिला लेने से ये कुरकुरा बनता है। इसके बाद इसमें हमें बारीक कटी हुई धनिया पत्ती ऐड कर देनी है। धनिया पत्ती से फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। यहाँ पर धनिया पत्ती ऐड कर देने के बाद भी हम इसे मिला लेंगे। इसके बाद हम सर्व करने के लिए किसी बर्तन में इसे निकाल लेंगे। देख सकते हैं हमारा नाश्ता बनके बिल्कुल रेडी है। आप इसे गर्मा गर्म चाय या कॉफ़ी के साथ सर्व कर सकते हैं। अब मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।